नमस्कार महस्लामुदिन खान आप देख रहे हैं प्रहा टाइंज घरों का ताला तोड़कर चोरी करने वाले दो लोगों को कलवा पुलिस ने गिरफ्तार किया है गिरफ्तार किये व्यक्ति का नाम सदाप कमर सिद्धी की उर्फ बड़ा रेड़ी 25 वर्सिये जो मुम्रा का रहने वाला है वहीं दूसरा व्यक्ति संतोष किसन नाई 29 वर्सिये जो कलवा का रहने वाला है दरसल ये लोग घरों का ताला तोड़कर चोरी करते थे चोरी को अंजाम देने वाले इन लोगों से जब कलवा पुलिस ने सकती से पूश्ताच की तो इन लोगों ने 12 घरों स चोरी करने की बात कबूल की 12 घरों से चोरी हुए 260 ग्राम सोनी के जेवर 400 ग्राम चांदी के जेवर मिले हैं जिसकी कीमत आठ लाख 48,500 रुपे बताई जा रही है देखिए कोई भी चोरी करते टाइम अपना अडेंटिफिकेशन जो है अडेंटिफिकेशन मतलब चेंज करना उसको जल्दी पहिचान नहीं हो सके खुद की वो देखना हमेशा इनकी मोरस रहती है तो उसी मोरस में यह जो है अपना फोन जो है फोन का यूज नहीं करने का इसके बाद जो है थोड़ा सा अपना खुद का जो पहिचान है वो पहिचान बदलने का और अलग अलग तरीके से हेर स्टाइब है वो चेंज करके या फिर कुछ जिस इरिया में घूमते है उसी इरिया में रहने का नहीं तो ऐसे इनका मोरस था और जो भी घर को लगाया चाहिए और तब उसी पिरेड में जो है चोरी करके वहां से निकल जा तो यह इनका हमेशा का मोरस है और यह बिसिकली रिकॉर्ड के बुनेगार है इनके उपर पहले भी दस बीस बुने इनके उपर दाफले एक उपर दस एक उपर बीस है कुछ लोग कन्विक्शन भी डिनगे परने में बहुत से पक्राइड करके नकर पुलिस को मड़ा एक रियक ने रिकावरी दे दी मगर लगभग दो महीने पहले मोंबरा पुलिस ने भी बड़ा रिगड़ी को गिराफतार किया थ हुच समय बड़ा रिड़ी ने रिकावरी दी ती या नहीं इसके बारे में जब हमने मुम्बरा पूलिस के सीनियर इस्पेक्टर किसोर पासलकर से जानना चाहा तो उन्होंने बताया कि कलवा का मामला अलग है और मुम्बरा का मामला अलग है यानी ये साफ है कि बड़ा रेड़ी ने रिकावरी नहीं दी थी, वहीं कलवा पुलिस का मानना है कि आगे और भी पूश्टाच की जाएगी तो और भी कई वड़े खुलासे होंगे तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहें प्रहार टाइम